कोरोना महामारी के चलते सभी शैक्षणिक संस्थाएं इस वक्त बंद हैं और अभी भी देश में कोरोना केस लगातार सामने आ रहे हैं और इसी के चलते हुए अभिभावक अभी नहीं चाहते कि स्कूल कॉलेजों को खोला जाए। हाल ही में एक सर्वे सामने आया जिसके मुताबिक 33 प्रतिशत अभिभावकों ने 1 सितंबर से स्कूल खोलने को लेकर सहमति जताई है, बाकी अभिभावकों ने इसको लेकर सहमति नहीं दी है। महामारी के चलते काफ़ी समय से स्कूल बंद है और हाल ही में सोशल मीडिया पर एक अखबार की कटिंग शेयर की जा रही है, जिसमें हेडलाइन दी गई है कि 1 सितंबर से पूरे देश में खुल जाएंगे स्कूल और कॉलेज। कुछ लोग इसे सच मान बैठे हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो असमंजस में है कि पता नहीं ये सच है या नहीं। तो आपको बता दें कि भारत सरकार के सूचना विभाग प्रेस इनफार्मेशन ब्यूरो के अनुसार सरकार ने अभी तक स्कूल कॉलेज खोलने के मामले में कोई भी फैसला नहीं लिया है। कई यूज़र्स ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से इस अखबार की कटिंग को शेयर किया है। यह अखबार की जो कटिंग है उसके ऊपरी हिस्से पर आपको एजुकेशनल न्यूज़ और शिक्षा ही सर्वोपरि लिखा हुआ दिखाई देगा। और आपको बता दें कि ये एक पेपर है जिसमें एजुकेशनल न्यूज़ के बारे में दिया जाता है और ये जो कटिंग सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है वो इसी पेपर की हूबहू है। प्रेस इनफार्मेशन ब्यूरो ने इस दावे का खंडन किया और अपने ट्वीट में लिखा कि एक अखबार ने दावा किया है कि सरकार 1 सितंबर से 14 नवंबर तक चरणबद्ध तरीके से स्कूल खोलने जा रही है। ऐसा कोई निर्णय अभी तक सरकार द्वारा नहीं लिया गया है। आपको बता दें, जुलाई के महीने में सरकार ने अनलॉक थ्री से जुड़े निर्देश जारी किए थे और कहा था कि कॉलेज और शैक्षणिक संस्थाएं 31 अगस्त तक बंद है। वहीं सभी राज्य केंद्र शासित प्रदेशों को भी आदेश दिए गए थे कि अभिभावकों से राय लें और बताएं कि स्कूल कब तक खोले जाएं। और इसको लेकर सरकार योजना तो बना रही है, उससे संभावना यही जताई जा रही है कि स्कूल कॉलेज खोले जा सकते हैं। विकास मंत्रालय की बैठकों में भी स्कूल खोलने को लेकर चर्चा हुई है, लेकिन सोशल मीडिया पर जो खबर वायरल हो रही है कि स्कूल खुल रहे हैं, ऐसा कोई भी निर्णय अभी सरकार द्वारा नहीं लिया गया है। आगे महामारी की स्थिति जैसी रहती है उसे देखते हुए सरकार द्वारा स्कूल कॉलेज खोलने का फैसला लिया जाएगा। अब तक ऐसी कोई भी मीडिया रिपोर्ट सामने नहीं आई है जिसमें ये स्पष्ट रूप से दावा किया गया हो कि 1 सितंबर को देश के सारे स्कूल कॉलेज खोल दिए जाएंगे। तो ये बात साफ है कि सोशल मीडिया पर जो दावा किया जा रहा है वो पूरी तरीके से गलत है। इस बात पर मंथन हुआ है कि स्कूल कॉलेज कब से खुल जाएं, लेकिन अभी इस मामले में कोई भी निर्णय नहीं लिया गया है। इसलिए इस तरह की भ्रामक जानकारी से दूर रहें, पहले खबर को जांचें, परखें, फिर ही उस पर विश्वास करें। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.